नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज पर्दाफाश करेंगे आम आदमी पार्टी का। जी हां, कैसे दिल्ली के बाद गुजरात को लूटने चली आम आदमी पार्टी को BJP ने एक अच्छा जवाब दिया है। फ्री की लॉलीपॉप बांटने चले केजरीवाल को BJP ने जवाब UCC से दिया है। अब UCC की चर्चा इतनी तेज हो गई है कि यूपी में भी UCC यानी uniform civil code लागू करने पर मांग तेज हो गई है। तो चलिए शुरू करते हैं। चुनाव में घमासान चल रहा है, घमासान घोषणाओं का, घमासान मुद्दों का, विषयों का और इन सब के जरिए वोटरों को ललचाने का। मुद्दे पर मुद्दे फेंके जा रहे हैं, उछाले जा रहे हैं। आप पार्टी के अरविंद केजरीवाल ने कहा कि अर्थव्यवस्था को ठीक करने के लिए नोटों पर लक्ष्मी जी का फोटो लगाया जाए, जबकि देश का गरीब चाहता है फोटो तो बाद की बात है, पहले नोट तो दिखाएं। आप पार्टी का ये हिंदू कार्ड था। ऐसे में BJP क्यों चुप बैठती? उसकी गुजरात सरकार ने राज्य में Common Civil Code यानी समान नागरिक कानून लागू करने के लिए एक कमेटी बनाने की घोषणा कर दी। हाल ही में उत्तराखंड चुनाव से पहले भी BJP ने वहां समान नागरिक संहिता लागू करने की घोषणा की थी। हालांकि अभी तक ऐसा कुछ हो नहीं पाया। अब सवाल ये उठता है कि कोई राज्य अपने यहाँ uniform civil code लागू कर भी सकता है या नहीं। संविधान का अनुच्छेद 44 कहता है कि सलाह मशवरा करके कोई भी राज्य इसे लागू कर सकता है, लेकिन यही अनुच्छेद 12 कहता है कि राज्य का मतलब यहाँ राज्य और केंद्र दोनों है, मतलब अकेला राज्य चाहे तो ये लागू नहीं कर सकता। फिर सवाल उठता है कि गोवा में तो समान नागरिक संहिता लागू है, फिर अन्य राज्यों में क्यों नहीं? जवाब यह है कि गोवा में उसके गठन से पहले ही ये कानून लागू है, जिसे पुर्तगाल समान कानून 1867 कहा गया है, क्योंकि ये वहां पहले से ही लागू था। इसलिए 1961 में गोवा राज्य के गठन के साथ ही इसे लागू करने दिया गया। अब सवाल उठता है कि समान नागरिक कानून आखिर है क्या? दरअसल मुख्य रूप से शादी, विवाह, विच्छेद, उत्तराधिकार या संपत्ति का अधिकार और गोद लेने का अधिकार, क्योंकि मुख्य धर्मों में अलग-अलग है, इसलिए इसे एक करना ही समान नागरिक कानून लागू करने का मतलब हुआ। अकेले किसी राज्य के बस की बात ये इसलिए नहीं है क्योंकि समान कानून लाया जाता है तो अलग-अलग धर्मों के जो मैरिज एक्ट हैं या अन्य कानून हैं उन्हें बदलना होगा। ये काम संसद ही कर सकती है। देश का विधि आयोग कह चुका है कि फिलहाल समान नागरिक कानून की कोई मांग नहीं है। सुप्रीम कोर्ट और कुछ हाई कोर्ट कह चुके हैं कि लागू कीजिए, किसने रोका है। असल सवाल यह है कि ऐसे मुद्दे चुनाव के वक्त ही क्यों उठाए जाते हैं, चाहे वो समान कानून का मुद्दा हो या नोटों पर फोटो का। BJP हो या आप पार्टी, दोनों ही हर प्रकार से मतदाताओं को अपनी तरफ करने में लगी हुई है। नोटों के बाद केजरीवाल ने एक और नया पासा फेंका। उन्होंने गुजरात के लोगों से पूछा कि अगर आप पार्टी की सरकार बनती है तो आप ही बताइए हम मुख्यमंत्री किसे बनाएं। BJP अब कुछ और नया मुद्दा लाने वाली है। दरअसल BJP गुजरात में आप पार्टी को इसलिए ज्यादा महत्व दे रही है ताकि कांग्रेस, जिसकी कुछ सीटें वहां पक्की होती हैं, वो हाशिए पर चली जाए। इस सब के बीच कांग्रेस चुप ही बैठी है। BJP अपने खेल में कामयाब होती दिखाई दे रही है। समान नागरिक संहिता यानी Common Civil Code लागू करने को लेकर बयानबाजी का दौर भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। BJP शासित कुछ राज्यों में uniform civil code लागू करने को लेकर काव्यात शुरू हो गया है। इसी बीच All India Muslim Personal Law Board ने भी बयान जारी करके कहा कि ये ठीक कदम नहीं होगा, इसे देश के मुसलमान स्वीकार नहीं करेंगे। बता दें कि इस मामले में यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और शिक्षा मंत्री गुलाब देवी इसे लागू करने के पक्ष में अपने बयान दे चुके हैं। जानकारों की माने तो इन बयानों के बड़े सियासी निहितार्थ है। माना जा रहा है कि 2024 की राजनीतिक बिसात अब बिछने लगी है, क्योंकि गृह मंत्री अमित शाह भी UCC पर अपना बयान दे चुके हैं। भोपाल में BJP कार्यालय पर आयोजित एक बैठक में गृह मंत्री ने बयान दिया था। सीएए, राम मंदिर, आर्टिकल 370, ट्रिपल तलाक जैसे मुद्दे के फैसले हो गए हैं। अब बारी है Common Civil Code की। शाह ने उत्तराखंड में पायलट प्रोजेक्टों के रूप में Common Civil Code लागू किए जाने का भी जिक्र किया। यूपी की शिक्षा मंत्री गुलाब देवी ने भी कहा था कि प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यूपी में Common Civil Code लागू किए जाने का जल्द ही फैसला लेंगे। अभी देश में मुस्लिम, ईसाई और पारसी का पर्सनल लॉ लागू है। हिंदी सिविल लॉ के तहत हिंदू, सिख और जैन आते हैं, जबकि संविधान में समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44 के तहत राज्य की जिम्मेदारी बताया गया है। ये आज तक देश में लागू नहीं हुआ है। इस कानून पर निरंतर बहस चल रही है। uniform civil code का मतलब है समान नागरिक संहिता। भारत में रहने वाले सभी नागरिकों के लिए एक समान कानून लागू होते हैं, फिर चाहे वो किसी भी जाति, धर्म, समुदाय से संबंधित क्यों ना हो। समान नागरिक संहिता में शादी, तलाक, जमीन जायदाद के हिस्से में सभी धर्मों के लिए केवल एक ही कानून लागू किया गया है। इसका सीधा अर्थ है कि सभी नागरिकों के लिए एक कानून, इसका किसी भी समुदाय से कोई संबंध नहीं है। इस कोड के तहत राज्य में निवास करने वाले लोगों के लिए एक समान कानून का प्रावधान किया गया है। इससे धर्म के आधार पर मिलने वाली छूट से लोगों को वंचित होना पड़ेगा। इसी मामले को लेकर इसके विरोध में स्वर उठते जा रहे हैं। uniform civil code लागू होने से सभी समुदाय के लोगों को एक समान का अधिकार तो मिलेगा, ऐसे में Muslim personal law board, Parsi personal law board, Christian personal law board सब खत्म हो जाएंगे। तमाम लोगों को संविधान के तहत अधिकार मिल जाएंगे। कुछ समुदाय के पर्सनल लॉ में महिलाओं के अधिकार सीमित हैं, उन्हें बराबरी का अधिकार मिल जाएगा। साथ ही संपत्ति के अधिकार के मामले में भी पिता की संपत्ति पर अधिकार और गोद लेने के संबंध में महिलाओं को समान अधिकार का लाभ मिलेगा। कुछ विशेष समुदाय इसी कारण समान नागरिक संहिता का विरोध करते हैं। राष्ट्र स्तर पर uniform civil code की कई बार चर्चा की गई है, लेकिन इस दिशा में कोई ठोस प्रयास नहीं हो पाया। अभी केवल एक राज्य में ये कानून लागू है। देश का ये राज्य है गोवा। पुर्तगाल शासनकाल के दौरान ही इसे लागू किया गया था। साल 1961 में गोवा सरकार uniform civil code के साथ ही बनी थी। Uniform civil code पर कार्रवाई शुरू करने वाला दूसरा राज्य उत्तराखंड बना है। वहां पर पुष्कर सिंह धामी सरकार ने शपथ ग्रहण के बाद कैबिनेट की बैठक में इसके लिए कमेटी गठन का फैसला लिया। ये कमेटी uniform civil code को प्रदेश में लागू करने के लिए ड्राफ्ट तैयार करेगी, लेकिन इस पर विपक्ष कहां चुप बैठने वाला था। यूपी में भी जब से UCC लागू करने की मांग उठ रही है, तब से ही विपक्ष को मिर्ची लगी हुई है, क्योंकि विपक्ष का मुस्लिम तुष्टिकरण इससे खराब होने वाला है। जी हां, तो मायावती रण में कूद गई और ट्वीट करते हुए उन्होंने कहा कि यूपी में अन्य राज्यों में भी रोजगार व विकास के बजाय भाजपा द्वारा विवादित एवं विभाजनकारी मुद्दों की तरह समान नागरिक संहिता को चुनावी मुद्दा बनाना खास नहीं, किंतु गुजरात में इसको चुनावी मुद्दा बनाने से इस चर्चा को बल मिलता है कि वहां भाजपा की हालत वास्तव में ठीक नहीं है। UCC पर बहस कम नहीं होने वाली है। अब देखना यह होगा कि यूपी में भी अगर ये लागू हो जाए तो विपक्षी खेमे में क्या बवाल मचता है। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।